तो आदाब, नमस्कार, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल। एक बार फिर आप तमाम लोगों का स्वागत है CRIME Tak की कहानी के इस एपिसोड में। आज शनिवार, सैटरडे, और कहानी आज रिकॉर्डेड होती है तो इसलिए आज कहानी रिकॉर्डेड है। इस कहानी को जो मैं आज सुनाने जा रहा हूँ आपको, एक संजय पाठक हमारे CRIME Tak फैमिली के मेंबर हैं, यूएस से हैं। इन्होंने इसकी फरमाइश की थी कई बार, इससे पहले मेल किया था और इसके अलावा कुछ और लोगों ने भी इस कहानी को लेकर कहा था। तो ये कहानी एक कत्ल की है, कहानी एक कातिल की है, उस कातिल की जिसकी तलाश में पिछले पाँच साल से अगर दुनिया की सबसे बड़ी और ताकतवर एजेंसियों की हम बात करें, उनमें से एक एजेंसी इसको ढूंढ रही है और उस एजेंसी का नाम है FBI, Federal Bureau of Investigation. FBI America की वैसी एजेंसी है जैसे हमारे यहाँ सीबीआई की है। FBI का काम है कि AMERICA के अंदर, अमेरिकी सरहद, अमेरिकी बॉर्डर के अंदर जो कानून है, पूरा व्यवस्था है, इसके अलावा जो उनकी अपनी सिक्योरिटी है, उसका ख्याल रखना, उसकी जिम्मेदारी FBI की होती है। तो AMERICA के बॉर्डर के अंदर जिस जैसे CIA है वो AMERICA के बाहर के दुश्मनों और उन पे नज़र रखती है, FBI का काम है AMERICA में सिक्योरिटी को मेंटेन करना, उसको देखना। और जो इस तरह के केसेस होते हैं तो लोकल POLICE और बाकी जो बहुत सारी एजेंसियां हैं उसके मुकाबले FBI को ऐसे केस दिए जाते हैं जैसे अपने यहाँ सीबीआई को। तो मोस्ट पावरफुल एजेंसी FBI, और ये FBI पाँच साल से इस कातिल को ढूंढ रही है और वो कातिल इत्तफाक से या बदनसीबी से एक भारतीय है, हिंदुस्तानी है, इंडियन है। लेकिन पाँच साल हो गए, अभी तक इसका कोई सुराग नहीं मिला है। इन पाँच सालों में से तीन साल तक FBI ने अपने top ten most wanted criminal जिसकी तलाश होती है उसके लिस्ट में भी इस शख्स का नाम रखा। FBI हर साल ऐसे टॉप टेन वांटेड लोगों की लिस्ट निकालती है और जब से FBI बनी, मतलब 1950 की बात है जब FBI का गठन हुआ था, तो 1950 से लेकर हर साल FBI ऐसे लोगों की टॉप टेन लोगों की लिस्ट निकालती है जो उसकी नज़र में सबसे ज़्यादा जिसकी ज़रूरत है, जो सबसे ज़्यादा ख़तरनाक है और जिनकी तलाश है। अब तक 1950 से लेके पिछले 70 सालों में करीब करीब FBI ऐसे साढ़े पाँच सौ लोगों की लिस्ट निकाल चुकी है, 550 के करीब जो वांटेड हैं। और उनकी जो कामयाबी कदर है, जो लिस्ट निकालते हैं और पकड़ते हैं, उसका रेशो काफ़ी ठीक ठाक है। इस 550 में से अराउंड 490 के करीब लोगों को या तो FBI ने पकड़ लिया कभी ना कभी, या फिर उनका ठिकाना ढूंढ निकाला। तो 550 में से 490 करीब, मतलब मान के चलिए 60 ऐसे हैं जो अब भी FBI के हाथ नहीं लगे। तो ये कुल मिला के एक उनकी कामयाबी का दर ठीक ठाक है।
और इसी में जो साठ है उनमें से एक हिंदुस्तानी है जिसकी तलाश 2015 से FBI कर रही है और FBI ने अभी दो साल पहले उसके ऊपर एक लाख DOLLAR का इनाम भी डिक्लेयर किया है कि जो भी इस कातिल के बारे में सुराग देगा, जानकारी देगा, पता देगा, उसको एक लाख DOLLAR यानी कि करीब करीब चौहत्तर पचहत्तर लाख रुपए इस वक्त इंडियन करेंसी में अगर देखें हम तो वो इनाम मिलेगा। तो एक लाख DOLLAR का इनामी या कातिल कौन है, क्यों कत्ल किया, किसका कत्ल किया और FBI जैसी एजेंसी से भी कैसे बचा हुआ, आज की कहानी यही है। हमारे यहाँ बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो नौकरी के लिए और बाकी चीज़ों के लिए देश छोड़कर विदेश जाते हैं। बहुत सारे अपने CRIME Tak फैमिली के ही मेंबर हैं जो विदेशों में नौकरी करते हैं, रहते हैं और कई बार मजबूरियाँ ले जाती हैं, कई बार कुछ और वजह होती हैं। कई बार एक ऐसा देखा गया कई केस में, और इस केस में भी वही कहानी है कि बस ये है कि मुझे लोग कहेंगे कि मैं यहाँ पे हूँ, मैं AMERICA में हूँ, ब्रिटेन में हूँ, वहाँ नौकरी करता हूँ, तो इस लालच में भी लोग चले जाते हैं। GUJURAT के विरामगाम इलाके में पैदा हुआ एक शख्स जिसका नाम भद्रेश कुमार चेतन भाई पटेल, 1990 में इसकी पैदाइश होती है इस विरामगाम GUJURAT के इलाके में। और पैदाइश के बाद ये वहीं रहता है, पलता है, बढ़ता है, पढ़ाई करता है। 2015 में इसकी शादी हो जाती है GUJURAT में, अरेंज मैरिज, और WIFE का नाम पलक। तो अब भद्रेश कुमार चमन चमन भाई पटेल और पलक, इन दोनों की शादी हो गई, दोनों साथ रहने लगे GUJURAT में। लेकिन शादी के कुछ वक्त के बाद ही भद्रेश AMERICA जाने का फैसला करता है। उसकी वजह यह थी कि भद्रेश कुमार चेतन भाई पटेल के बहुत सारे रिश्तेदार AMERICA में थे, अच्छे अच्छे पोजीशन पे थे, एक दो के तो वहाँ पे रेस्तरां भी थे। लेकिन शुरुआत में ये जाता है, चूँकि शादी की थी अपने रिश्तेदारों के पास कि वहाँ पे कुछ दिन रहेंगे, हनीमून पीरियड भी है, फिर देखा जाएगा। उसी हिसाब से वीज़ा मिला था। AMERICA जाने के बाद फिर अचानक भद्रेश का मन बदल जाता है और वो कहता है कि वो यहीं रहेगा, यहीं अब अपनी ज़िंदगी गुजारेगा अपनी पत्नी के साथ। लेकिन पलक जो है वो इस माइंडसेट से गई थी उस कि घूमने के लिए जा रही रिश्तेदारों के यहाँ कुछ वक्त रहेगी, कुछ महीने रहेगी, वापस इंडिया आ जाएगी। यहाँ से अब इन दोनों में तकरार शुरू होता है। पत्नी चाहती थी कि अपने घर लौटे, अपने देश लौटे, अपने राज्य में वो नौकरी करे, वहीं रहेंगे। पति चाहता था कि AMERICA को अब छोड़कर नहीं जाएंगे, और उसने बाकी रिश्तेदारों को देखा, उसे लगा कि यहाँ इज्जत ज़्यादा है, बाकी चीज़ें हैं, और एक ठप्पा भी है कि AMERICA में नौकरी कर रहा है। तो इन चीज़ों ने उसका इरादा बदल दिया और घूमने के लिए गया था, लेकिन अब वापस लौट कर आना नहीं चाहता था। इस दौरान में उसके एक रिश्तेदार थे जिनका वहाँ पे अपना एक रेस्तरां था, और डंकिन डोनट्स स्टोर, ये हैनोवर में था और मैरीलैंड हैनोवर में। तो वहीं पे अपने रिश्तेदार के यहाँ इन दोनों HUSBAND WIFE ने एक पार्ट टाइम जॉब करना शुरू कर दिया, पलक ने और भद्रेश ने। और इस डंकिन डोनट्स में ये दोनों स्टोर में काम करते थे। बात मई की है, बल्कि अप्रैल अप्रैल तक आते आते इनका वीज़ा ख़त्म हो चुका था। ये 2015 के शुरू में गए थे और इनका वीज़ा ख़त्म हो गया। अब इन्हें वापस आना था, लेकिन भद्रेश मन बना चुका था कि वो वापस नहीं लौटेगा। तो वीज़ा ख़त्म होने के बावजूद वो AMERICA में रह रहा था और चूँकि रिश्तेदार थे बाकी तो एजेंसियाँ और ये सारी चीज़ें अभी पकड़ नहीं पाई और ये इसी डंकिन डोनट्स स्टोर में काम करने लगा। 12 अप्रैल 2015 की बात है, रात करीब साढ़े नौ के आसपास नाइट ड्यूटी थी दोनों की, पलक की और भद्रेश की। ये डंकिन डोनट्स के स्टोर में जाते हैं। सीसीटीवी कैमरे में यह दिख रहा है कि दोनों स्टोर में जाने के बाद ड्रेस कपड़े चेंज करते हैं, स्टोर के ड्रेस में आते हैं और उसके बाद अंदर की तरफ जाते हैं। बीच में रैक, सारे रैक दिखाई दे रहे हैं, उसकी ये पीछे जाते हुए दोनों दिखाई देते हैं। उसके बाद सीसीटीवी कैमरा इससे आगे नहीं है, वो गायब हो जाते हैं। करीब डेढ़ मिनट के बाद सीसीटीवी कैमरे में उसी जगह पे अचानक फिर एक तस्वीर दिखाई देती है। भद्रेश और पलक दोनों गए तो अंदर थे रैक की तरफ, लेकिन वापस डेढ़ मिनट के बाद सिर्फ भद्रेश आता है। वापस आता है और दिखाई ये देता है, कुछ सेकंड की तस्वीर है कि वो एक ओवन है, उसके स्विच को वो ऑफ करता है और तेज़ी से निकल जाता है। पलक अब तस्वीर में कहीं नहीं है, मतलब वो जहाँ गई थी अंदर उसके जाने की तस्वीर तो है, लेकिन बाहर आने की तस्वीर नहीं है। डेढ़ मिनट के बाद सिर्फ भद्रेश के आने की तस्वीर है, ओवन बंद करता है और चला जाता है। ये सब कुछ नौ बज के तीस से नौ बज के बत्तीस मिनट पर होता है। स्टोर खुला हुआ था। इसी दौरान में कुछ कस्टमर आते हैं, अंदर आकर वो आवाज़ देते हैं, ऑर्डर देना था। आवाज़ कुछ सुनता नहीं है कोई, कस्टमर कई बार आवाज़ देता है, फिर उसे लगता है कि स्टोर खुला हुआ है, कोई आ नहीं रहा है, यहाँ पे कोई है नहीं, तो उसे डाउट होता है। वो स्टोर के आसपास चारों तरफ देखता है, फिर बाहर निकलता है। इत्तेफाक से बाहर एक POLICE वाला टहल रहा था। वो उस POLICE वाले के पास जाता है और कहता है कि मैं स्टोर में आया हूँ और मुझे लगता है कि कुछ गड़बड़ है, क्योंकि यहाँ पे कभी ऐसा होता नहीं है कि आप ऑर्डर देने आए और कोई हो ना हो, लेकिन इस वक्त मैं तमाम आवाज़ देकर आया, कोई सुन नहीं रहा है, तो एक बार आप प्लीज़ चेक कर लीजिए। POLICE वाला सुनकर अंदर आता है, स्टोर की तलाशी लेता है। तलाशी लेते लेते वो उस रैक की तरफ जाता है जहाँ कुछ देर पहले भद्रेश कुमार और पलक अंदर की तरफ जाते दिखाई देते हैं। POLICE वाला अंदर रैक की तरफ जाता है, थोड़ी देर के बाद वो भी घबराया सब वहाँ से आता है। उसके बाद अपने बाकी POLICE वालों को कॉल करता है, वो लोग आते हैं। रैक के पीछे पलक की लाश पड़ी हुई थी फर्श पर, और लाश ऐसी थी कि उसके पूरे शरीर पर चाकुओं के घाव थे, मारपीट के निशान थे, और ऐसा लगा था कि बड़ी बेरहमी से उसे मारा गया है। खून फर्श पे चारों तरफ, और एक चाकू भी खून से सना हुआ वहीं पे था, वो किचन नाइफ था उसी स्टोर का, लेकिन उस नाइफ से बेतहाशा पलक के जिस्म पे वार किए गए थे। POLICE लाश उठाती है, फ़ौरन हॉस्पिटल ले जाती है, लेकिन पलक बहुत पहले ही दम तोड़ चुकी थी। अब इसके बाद POLICE इन्वेस्टिगेशन शुरू करती है। सबसे पहले वो सीसीटीवी कैमरे को देखती है स्टोर के, और स्टोर के कैमरे में नौ बजकर तीस मिनट पर दोनों पति पत्नी अंदर की तरफ जाते दिखाई देते हैं और डेढ़ मिनट के बाद सिर्फ पति बाहर की तरफ आता है। और जिस तेज़ी से और जिस तरीके से वो निकलता है उसको देख के POLICE को डाउट होता है, और उसके अलावा और कोई गया ना कोई आया, तो सीधा शक अब उसी शख्स पे था जो निकला था। और तब तक POLICE को ये नहीं मालूम था कि ये पति है और ये पत्नी है। खैर, स्टोर के ओनर को फिर फ़ोन किया जाता है, स्टोर का ओनर आता है, वो आइडेंटिफाई करता है कि ये पलक है। सीसीटीवी कैमरा देखता है, वो बताता है कि ये भद्रेश कुमार है। उधर भद्रेश वहाँ से निकलता है और पैदल ही उस स्टोर से थोड़ी दूर के पास जहाँ पे वो रहता था वो अपार्टमेंट था, उस अपार्टमेंट में जाता है, कुछ अपनी ज़रूरी चीज़ें वहाँ से लेता है, उनमें शायद पासपोर्ट और बाकी चीज़ें हों। वहाँ से लेके वो बाहर आता है, एक टैक्सी करता है, और टैक्सी करने के बाद वो वहीं न्यूयॉर्क में एयरपोर्ट के करीब एक होटल में जाता है। होटल में जाने के बाद वो वहाँ पे एक रूम किराए पे लेता है। रिसेप्शन पे बाकायदा उसकी तस्वीर है सीसीटीवी की, पैसे देता है। रात भर उसी होटल में रहता है। सुबह सुबह वो होटल खाली करता है और होटल खाली करने के बाद वो वहाँ से न्यूयॉर्क के लिए निकल जाता है। ये उसकी आखिरी तस्वीर थी उस होटल से निकलने की। उसके बाद से उसका कोई सुराग नहीं मिलता। इस दौरान POLICE उसको चारों तरफ ढूंढती है, उसके रिश्तेदारों से पूछती है, पता करती है, लेकिन भद्रेश कुमार का कोई सुराग नहीं मिलता। बट सबसे कमाल की बात यह थी कि जब वो निकला और जिस टैक्सी ड्राइवर ने उसको गाड़ी में लेकर वहाँ होटल तक ले गया, और ये सारी चीज़ें पता करने में FBI को रात से सुबह हो गई थी, और सुबह जब तक POLICE FBI को ये सारी चीज़ें और होटल का पता चलता तब तक वो होटल से निकल चुका था। तो वो जो सबसे अहम कीमती घंटे थे वो निकल चुके थे, और FBI उस वक्त नहीं है तो लोकल POLICE जांच कर रही थी। FBI को ये मामला बाद में दिया गया था।
तो टैक्सी ड्राइवर ने बताया कि जब वो आया तो नहायत कूल उसके चेहरे से और उससे कभी कुछ भी नहीं लग रहा था कि वो घबराया, परेशान। होटल में जब वो चेक इन कर रहा था तब काउंटर पे जो सीसीटीवी कैमरे पे भी साफ दिख रहा है कि वो बिल्कुल कूल नॉर्मल। तो POLICE को ये बड़ा अजीब लगा कि एक शख्स जो इतनी बेरहमी से अपनी पत्नी का कत्ल करके आया है और वो इतना कूलली बिल्कुल नॉर्मल, कहीं उसके हाव भाव से, उसके शरीर से, उसके चेहरे से ज़रा भी भनक नहीं मिल रही है कि उसने इतना बड़ा जुर्म किया। न्यूयॉर्क जाने के बाद से भद्रेश कुमार का कोई सुराग नहीं मिलता। POLICE अपनी जांच में लगी रहती है। जितने भी भद्रेश के रिश्तेदार थे उन सब से पूछताछ करती है, जो जो वहाँ पे AMERICA में थे उन सब से बात करती है, जिनके यहाँ वो आया था उनसे बात होती है, इंडिया में उसके रिलेटिव को खबर दी जाती है, उन लोगों से बात होती है, लेकिन कोई सुराग नहीं मिलता। धीरे धीरे वक्त बीतता और आखिरकार ये मामला POLICE से लेकर FBI को दे दिया जाता है। FBI भी अपनी तरफ से पूरी जांच करती है। इवन चूँकि ये GUJURAT से था और GUJURAT की एक बड़ी आबादी है AMERICA में, तो हिंदी, इंग्लिश, गुजराती, इन सारी भाषाओं में FBI पर्चे छपवाती है, जगह जगह पर्चे बंटवाती है AMERICA के अलग अलग शहरों में। और धीरे धीरे उसकी तलाश तेज़ करती है, लेकिन कहीं से भी भद्रेश कुमार की कोई जानकारी नहीं मिलती। जब जानकारी नहीं मिलती तो फिर FBI उसके ऊपर इनाम रखती है, एक लाख DOLLAR का इनाम। और इस दौरान में जो उसको इन्फॉर्मेशन मिली वो ये थी FBI को कि एक तो वीज़ा इसका ख़त्म हो चुका था, तो पहली चीज़ ये थी कि वो AMERICA से लीगली बाहर नहीं जा सकता क्योंकि वीज़ा है नहीं उसके पास, तो फिर वो इलीगली AMERICA से बाहर निकल सकता है। तो AMERICA से कहाँ कहाँ बाहर निकल सकता है? AMERICA में जो उसके रिश्तेदार थे, या तो फिर यह है कि दो चीज़ें थी, वो AMERICA से इलीगली बाहर निकल गया या फिर वो AMERICA में ही अपने किसी रिश्तेदार के यहाँ छुपा है। यही दो ऑप्शन थे। तो AMERICA से बाहर कहाँ कहाँ, इसके ऊपर FBI ने एक लंबी जांच की। पहली चीज़, उसके कुछ रिश्तेदार कनाडा में पाए गए, कनाडा को टटोला गया, कनाडा से जांच हुई FBI के ज़रिए। दूसरी न्यू जर्सी, केंटकी, ये सब AMERICA के अंदर भी, जॉर्जिया और इंडिया, इन सब जगहों पे इसके होने की गुंजाइश थी, इसलिए इन इन जगहों पे POLICE ने तमाम अपनी तरफ से इंक्वायरी की, लेकिन कोई जानकारी नहीं मिली। धीरे धीरे वक्त बीतता गया, पंद्रह से सोलह आया, सत्रह आया, अठारह आया, उन्नीस आया, अब तो बीस आ गया। और तीन बार से, तीन साल से लगातार टॉप टेन MOST WANTED में FBI की लिस्ट में भद्रेश कुमार चेतन भाई पटेल ने अपनी जगह बना रखी।
इनाम एक लाख DOLLAR तक पहुंच चुका है, लेकिन जानकारी कोई नहीं मिली। यहाँ तक कि GUJURAT में इसके सारे ठिकाने जो हैं, विरमगम जहाँ ये पैदा हुआ और बाकी शहर जहाँ इसके रिश्तेदार हैं, इंडियन एजेंसी के थ्रू मदद ली गई, इसको तलाशने की, पकड़ने की कोशिश की गई, लेकिन सब बेकार। कनाडा में तलाशने की कोशिश की, सब बेकार। अब सवाल यह है कि इतनी बड़ी जांच एजेंसी और पाँच साल हो गए और एक कातिल जिसका कोई क्रिमिनल बैकग्राउंड नहीं है पहले से, वो क्रिमिनल माइंड का भी नहीं है, एक कत्ल हुआ है और उसको पकड़ नहीं पाई। अब कत्ल को भी लेके ये FBI की अपनी थ्योरी है कि शायद बीवी जो है AMERICA से वापस इंडिया आना चाहती थी, पति चाहता था कि AMERICA में रहे और इस बात पे झगड़ा हुआ और उसने मार दिया। तो इसको लेके भी कई सारी चीज़ें हैं कि ये अचानक फिर उस दिन उस रात क्या हुआ, ये चीज़ें, झगड़ा अगर हुआ तो घर पे बाकी चीज़ें भी, वो इतना बड़ा रिस्क क्यों लगा कि आकर डंकिन डोनट्स के स्टोर में कत्ल करेगा। या फिर यह है कि कुछ और कहानी है HUSBAND और WIFE के बीच में जिसकी वजह से ये कत्ल हुआ। तो इन सवालों के जवाब तभी मिलेंगे जब कातिल सामने आए। कातिल पाँच साल से गायब है, FBI ने अपनी पूरी कोशिश कर ली है, अब भी कोशिश में लगी हुई है और यही वजह है कि हर साल वो MOST WANTED की लिस्ट में उसका नाम शामिल कर रही है। और FBI ने तो ये तक बयान दिया है तस्वीरों के साथ कि इस आदमी ने जिस तरीके से अपनी बीवी को मारा है, जिस बेरहमी से मारा है, ये ख़तरनाक किलर है और इसके पास ख़तरनाक हथियार हो सकते हैं। तो जो भी देखे इससे एक तो सावधान रहे और फ़ौरन इन्फॉर्मेशन दे FBI को, नज़दीकी या अपनी दो, दो भी दूसरी एजेंसी है उसको ख़बर करे, क्योंकि ये एक खुला घूमे तो ये ख़तरनाक है। तो पाँच साल हो गए, बारह अप्रैल 2015 से अब हम मार्च 2020 में हैं। <coughs> भद्रेश कुमार का कोई सुराग नहीं मिला, FBI की जांच जारी है। अगर आप लोगों में से किसी को भद्रेश कुमार के बारे में कोई जानकारी हो, आपने चेहरा देखा, मैं कोशिश करूंगा इसमें टीज़र में आप तस्वीर भी देखेंगे, तो आप ज़रूर अपने लोकल POLICE या जो भी लोकल एजेंसी है उसको सूचना दें, इन्फॉर्म करें। तो टीज़र के ज़रिए हम आपको तस्वीर भी दिखा रहे हैं, तो उस तस्वीर को देखिए, पहचानिए। अगर आपके पास खबर है इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन तो ज़रूर बताइए। POLICE की मदद होगी, एक ज़िम्मेदार नागरिक के तौर पे भी हमारा फ़र्ज़ है, और साथ में एक लाख DOLLAR का इनाम तो खैर है ही है। तो कोई भी खबर हो इस भद्रेश कुमार चेतन भाई पटेल, नब्बे में पैदाइश हुई, तो इसका मतलब है कि इस वक्त उसकी उम्र करीब तीस साल के करीब है, तीस साल का है। चेहरा आप देख ही लेंगे, GUJURAT का रहने वाला है, विरामगम में पैदा हुआ है। पलक इसकी पत्नी का नाम है। कोई भी जानकारी हो तो आप ज़रूर दें, अपने नज़दीकी POLICE स्टेशन में दें या जहाँ पे भी आप बेहतर आपको लग सकता है, जो आपके नज़दीक में सबसे ईजिली है। इससे कानून की मदद भी होगी और शायद पाँच साल से जिसको FBI ढूंढ रही है वो मिल जाए और कानून उसको उसके हिसाब से सज़ा दे। तो ये थी कहानी FBI के टॉप टेन MOST WANTED, जो लगातार दो तीन साल से FBI की लिस्ट में शामिल है, भद्रेश कुमार चेतन भाई पटेल की, जिसने अपनी बीवी का, जिसके ऊपर इल्ज़ाम है कत्ल करने का, AMERICA में जाकर उसकी।
कल संडे है, संडे एंजॉय कीजिए, छुट्टी बनाइए। अब आपसे मुलाकात होगी मंडे को, मंडे रात नौ बजे किसी नई कहानी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, अपने मेल, सुझाव, शिकायतें, जो गलतियां हैं वो सब भी बताते रहिए और बस इसी तरह अपना प्यार पूरी CRIME Tak टीम को देते रहिए। Thank you very much.